दोस्तों, यदि आप टेली प्राइम सॉफ्टवेयर में सीरियल वाइज बेहद आसानी के साथ कार्य करना सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल के माध्यम से सीख सकते हैं। इसके लिए आपको यूट्यूब पर मेरे चैनल पर जाना होगा और चैनल पर जाने के बाद आपको जाना होगा प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने मेरे चैनल की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएँगी। उनमें एक प्लेलिस्ट आपको मिलेगी जिसका टाइटल होगा learn Tally Prime serial wise. इस प्लेलिस्ट पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको मेरी वीडियोस के थंबनेल्स होने लगेंगे और उन पर ऊपर ही hashtag one, hashtag two, hashtag three इस तरह से सीरियल लिखा हुआ मिल जाएगा। आपको हैशटैग वन से प्रारंभ करना है, सीरियल से आगे की वीडियो देखना है तो आप बहुत ही आसानी के साथ टेली प्राइम सॉफ्टवेयर में सीरियल वाइज कार्य करना सीख जाएँगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आज हम क्या सीखने चाहेंगे, आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा। दोस्तों आज हम सीखेंगे टेली प्राइम सॉफ्टवेयर में दो बहुत ही महत्वपूर्ण फीचर फंक्शन, ऐड वाउचर और Insert Voucher का यूज करना। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि ऐड वाउचर और Insert Voucher दो फंक्शन हैं, उनको आप किस तरह से यूज करेंगे और इसकी क्या आपके लिए उपयोगिता है। इसके साथ ही साथ ऐड वाउचर और Insert Voucher में क्या डिफरेंस है वो भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा कि कब आपको ऐड वाउचर यूज करना है और ऐड वाउचर फंक्शन का यूज करते समय क्या होगा और Insert Voucher का यूज करते समय क्या होगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने दो एग्जाम्पल के साथ आपको बताऊँगा। तो यहाँ पर मैंने एंट्री कर रखी है, मैं चलता हूँ यहाँ पर बैंक के लेजर में, है ना। तो बैंक का लेजर मुझे देखना है तो डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में गए, फिर हम गए अकाउंट बुक्स में और फिर हमको जाना होगा लेजर में। लिस्ट ऑफ लेजर्स में हम आ गए। अब हम चलते हैं State Bank of India current account के लेजर में। इसको सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों कि हमने जो भी बैंक से रिलेटेड पेमेंट और रिसिप्ट की एंट्री थी वो मैंने यहाँ पर कर दी, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों कि हमने बैंक का स्टेटमेंट लिया। जब हमने बैंक के स्टेटमेंट से रिकंसाइल किया अपनी एंट्री को, जो कि हमारी टेली प्राइम सॉफ्टवेयर में है, तो वहाँ पर बैलेंस यहाँ पर मिसमैच आ रहा है। मिसमैच का मतलब क्या है कि इस जगह जो एक मई में, यानी मई मंथ में हमने जो भी एंट्री की है वो यहाँ पर ओपन कर रखी है। अब मई मंथ में जब मैंने बैंक स्टेटमेंट में देखा तो यहाँ पर सात लाख पचास हजार रुपए तक तो सही था, उसमें भी सात लाख पचास हजार रुपए क्रेडिट बैलेंस आ रहा था और हमारे यहाँ पर सात लाख पचास हजार रुपए डेबिट हो गया, है ना, बैलेंस तो बराबर है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इसके बाद जब हमने देखा बैंक स्टेटमेंट में तो इस एंट्री के बाद बैलेंस बता रहा था सात लाख उनचास हजार नौ सौ बयासी रुपए तीस पैसे, जबकि हमारे यहाँ पर बता रहा है इस एंट्री के बाद आठ लाख पच्चीस हजार चार सौ तीस रुपए। इसका रीजन ये है दोस्तों कि बैंक जो हमें सर्विसेज देता है उसके चार्जेस भी हमारे बैंक अकाउंट से डिडक्ट करता है और वो हमको तभी पता चलता है जब हम बैंक स्टेटमेंट लेकर आते हैं। अब यहाँ पर सत्रह रुपए सत्तर पैसे एक मई में, यानी ये पचास हजार रुपए की हमने पेमेंट की एंट्री की है गंगा ट्रेडर्स को, इसके बाद सत्रह रुपए सत्तर पैसे बैंक अकाउंट से डिडक्ट कर लिए किसके नाम पर, एसएमएस चार्जेस के नाम पर। तो वो एंट्री भी दोस्तों हमको करनी होगी, ठीक है ना। अब हम क्या करते हैं, वो एंट्री करते हैं और देखते हैं कि हमारा ये बैलेंस सही होता है या नहीं। अब हम एस्केप की प्रेस करके आ जाते हैं बाहर और यहाँ से चलते हैं वाउचर में।
वाउचर्स में आ गए और यहाँ पर क्या करना है, हमको पेमेंट की एंट्री करना है एक मई में। हमने बैंक स्टेटमेंट देखा तो एक मई में क्या हुआ कि हमको पेमेंट करना है सत्रह रुपये सत्तर पैसे उसकी एंट्री करनी है। तो यहाँ पर हमने State Bank of India current account लगा दिया और बैंक चार्जेज में जो सत्रह रुपये सत्तर पैसे एस एम एस चार्जेज के डिडक्ट किए गए थे उसकी हम एंट्री कर लेते हैं। अब हमने यहाँ पर एंट्री कर ली, ठीक है ना। अब एंट्री करने के बाद हम एस्केप की प्रेस करके बाहर आ जाते हैं और फिर से चलते हैं हम वहीं पर अपने बैंक के लेजर में। State Bank of India current account का मैंने यहाँ पर लेजर सेलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया, है ना। और देखते हैं इस जगह पर, तो देखिए हमारा बैलेंस यहाँ पर मिल रहा है या नहीं। अब देखिए अभी भी यहाँ पर क्या हो रहा है कि सात लाख पचास हजार की एंट्री के बाद आठ लाख पच्चीस हजार चार सौ तीस ही हो रहा है इस जगह पर, जबकि बैंक स्टेटमेंट में सात लाख पचास हजार रुपए का जो बैलेंस है उसके बाद शो हो रहा है सात लाख उनचास हजार नौ सौ बयासी रुपए तीस पैसे। तो वो क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हमने सत्रह रुपए सत्तर पैसे की एंट्री एक मई में करनी थी, हमने कर ली। लेकिन दोस्तों इस तरह से जब आप एंट्री करेंगे तो वो आप जिस भी डेट में एंट्री करेंगे उस डेट की सबसे लास्ट एंट्री बन जाएगी वो। जैसे कि मैंने एक मई में सत्रह रुपए सत्तर पैसे की जो एंट्री की वो इस डेट की यानी एक मई की सबसे लास्ट एंट्री बन गई। तो यहाँ पर हमारा बैलेंस इस जगह पर यानी सात लाख पचास हजार तक तो मिल रहा था, इसके बाद नहीं मिल रहा है बैंक स्टेटमेंट से। तो उसका रीजन ये है कि हमने एंट्री इस तरह से की। तो दोस्तों आपको इस तरह से एंट्री नहीं करना है। इसके लिए क्या करते हैं, हम यहाँ से इस एंट्री को डिलीट कर देते हैं। अब आपको लेजर में आकर एंट्री करनी होगी और आप जानेंगे कि किस तरह से आपको ऐड वाउचर का यूज करना है और किस तरह से Insert Voucher का यूज करना है। Add Voucher का यूज करेंगे तो किस तरह से करेंगे और Insert Voucher का यूज करेंगे तो किस तरह से करेंगे। Add Voucher के लिए मतलब ये होता है दोस्तों कि जिस तरह से हम वाउचर्स में जाकर एंट्री करते हैं, गेटवे ऑफ Tally से वाउचर्स गए और वाउचर्स में जाकर हम जिस तरह से एंट्री करते हैं उसी तरह से हम किसी भी पार्टी के लेजर से, यानी क्रेडिटर पार्टी हो चाहे डेटर्स पार्टी हो, या कहने का मतलब ये कोई भी लेजर हो, उस लेजर में भी जाकर आप सारी वाउचर एंट्री कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर जब भी आपको Add Voucher का यूज करना हो तो आपको दोस्तों कीबोर्ड से अल्ट प्लस ए यानी अल्ट के साथ ए प्रेस करना होगा। अब देखिए जैसे हमने अल्ट के साथ ए प्रेस किया तो उसी तरह से हम यहाँ पर आ गए वाउचर्स में, जिस तरह से कि हम गेटवे ऑफ Tally से वाउचर्स में जाकर वाउचर एंट्री में जाते थे, है ना। तो देखिए यहाँ पर जिस एंट्री को आप सिलेक्ट करेंगे और उस एंट्री को सिलेक्ट करने के बाद, ये देखिए रिसिप्ट की एंट्री है, इसको सिलेक्ट करके मैंने अल्ट के साथ ए प्रेस किया Add Voucher के लिए, तो वही वाउचर खुलकर आएगा। लेकिन ये नहीं है कि आप इसी वाउचर में एंट्री कर सकते हैं। आप एफ एट प्रेस कर देंगे तो सेल्स वाउचर में एंट्री कर सकते हैं, एफ नाइन प्रेस कर देंगे परचेज वाउचर में एंट्री कर सकते हैं, एफ फोर प्रेस कर देंगे तो कॉन्ट्रा वाउचर में भी एंट्री कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया कि Add Voucher का मतलब क्या होता है कि आप किसी भी जगह से एंट्री कर सकते हैं, कोई वाउचर एंट्री कर सकते हैं किसी भी लेजर से, बिना वाउचर्स में जाए बिना। और इस पर एक मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है, उसमें आप Add Voucher का बहुत अच्छी तरह विद एग्जाम्पल यूज करना सीख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उस वीडियो की लिंक दे दूँगा, है ना, तो उससे आप देख सकते हैं, उस पर क्लिक करके उस वीडियो को और Add Voucher का किस तरह से आपको यूज करना है मास्टर की तरह, वो आप सीख सकते हैं।
अब बात करते हैं Insert Voucher की। अब हमको क्या करना है दोस्तों, Insert Voucher का यूज करना है। Insert Voucher में मतलब ये है कि हमारा जो सात लाख पचास हजार रुपये यहाँ पर बैलेंस हो रहा है और बैंक स्टेटमेंट में इसके बाद सात लाख उनचास हजार नौ सौ बयासी रुपये तीस पैसे हो रहा है, तो हम भी ये करें कि हमारा भी यहाँ पर सात लाख पचास हजार के बाद, है ना, नौ, सात लाख उनचास हजार नौ सौ बयासी रुपये तीस पैसे ही यहाँ पर बैलेंस हो जितना कि बैंक स्टेटमेंट में हो रहा है। और यहीं पर हम क्या करें, ये जो पचास हजार रुपये पेमेंट की एंट्री, इसके बाद ही हम सत्रह रुपये सत्तर पैसे जो हमने एंट्री करनी है वो यहीं पर कर लें, जिससे कि हमारा और बैंक स्टेटमेंट का बैलेंस हर एंट्री के बाद मैच होता रहे। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, Insert Voucher का यूज करना होगा। Insert Voucher का मतलब है कि आप जिस भी जगह इंसर्ट करना चाहें उस जगह कर सकते हैं, है ना। जैसे एक मई में हमने एंट्री की थी तो वो एक मई की लास्ट एंट्री बन गई थी। Insert Voucher में ये नहीं होगा। Insert Voucher में क्या होगा कि आप जिस भी जगह उसको शामिल करना चाहते हैं उस जगह शामिल कर सकते हैं। अब हमको क्या करना है, हमारी गंगा ट्रेडर्स और दीपक ट्रेडर्स के बीच में हमको इस एंट्री को लाना है। किस, कौन सी एंट्री, सत्रह रुपए सत्तर पैसे बैंक चार्जेस की एंट्री है ना। किसके बीच में लाना है, गंगा ट्रेडर्स और दीपक ट्रेडर्स के बीच में, जिससे कि सात लाख पचास हजार और आठ लाख पच्चीस हजार के बीच में सात लाख उनचास हजार नौ सौ बयासी रुपए तीस पैसे बैलेंस हो, जो कि हमारे बैंक स्टेटमेंट से भी मैच कर जाए। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, Insert Voucher का इस जगह से आकर एंट्री करनी होगी, है ना। तो हमने क्या किया, State Bank of India current account का लेजर ओपन कर रखा है और यहाँ पर हम इन दोनों के बीच में सत्रह रुपए सत्तर पैसे की एंट्री करना चाहते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको Insert Voucher को लाना होगा और इसके लिए क्या करना होगा, आपको अल्ट के साथ आई यानी अल्ट प्लस आई प्रेस करना होगा जब भी आपको Insert Voucher को यूज करना है। और दूसरी बात यह है कि जहाँ भी आपको इंसर्ट करना है, जैसे हमको गंगा ट्रेडर्स और दीपक ट्रेडर्स, इन दोनों के बीच में इस एंट्री को इंसर्ट करना है तो नीचे वाली एंट्री को आपको सिलेक्ट करना है, है ना। दो एंट्रियों के बीच में करना है आपको, कोई भी एंट्री शामिल करना है, इंसर्ट करना है दो एंट्रियों के बीच में, तो नीचे वाली एंट्री को आपको सिलेक्ट करके और अल्ट के साथ आई प्रेस कर देना है, ठीक है ना। Insert Voucher का यूज करना है तो हमने अल्ट के साथ आई प्रेस कर दिया और जिस वाउचर को सिलेक्ट किया तो वही वाउचर यहाँ पर आ गया, लेकिन हमको पेमेंट वाउचर लाना है तो हम एफ फाइव प्रेस कर देते हैं, पेमेंट वाउचर को लेकर आए। एक मई में ही हमको एंट्री करना है, हम एक मई में ही एंट्री कर लेते हैं और देखते हैं अब इसका फर्क क्या पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने State Bank of India current account ले लिया, यहाँ पर ले लिया बैंक चार्जेस का लेजर, सत्रह रुपए सत्तर पैसे बैंक चार्जेस के हमको लगाने थे, हमने लगा दिया। अब देखिए क्या हुआ कि जिस जगह हम शामिल करना चाहते थे एंट्री हमारी उसी जगह शामिल हो गई और बैंक स्टेटमेंट में यहाँ पर सात लाख पचास हजार के बाद सात लाख उनचास हजार नौ सौ बयासी रुपए तीस पैसे बैलेंस हो रहा था। अब हमारी Tally में भी सात लाख उनचास हजार नौ सौ बयासी रुपए तीस पैसे हो रहा है। अब हर एक एंट्री के बाद हमारा बैलेंस मिलता जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों जब भी आपको कहीं भी इंसर्ट करना है, जिस जगह भी शामिल करना है आपको, तो आपको क्या करना है, अल्ट के साथ आई प्रेस करके वाउचर में जाना है, है ना। और करना क्या है कि जहाँ भी आपको शामिल करना है, जिन दो एंट्रियों के बीच में शामिल करना है, तो नीचे वाली एंट्री को आपको सिलेक्ट करके और अल्ट के साथ आई प्रेस कर देना है और उसके बाद आप एंट्री कर लेंगे तो वो एंट्री उन दो एंट्रियों के बीच में आ जाएगी, जिस तरह से यहाँ पर ये आ गई है। तो इस तरह से दोस्तों आपको Insert Voucher का यूज करना है। एक एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया, एक एग्जाम्पल आपको और बताते हैं।
इसके लिए दोस्तों हम चलते हैं सेल्स रजिस्टर में। मैंने यहाँ पर सेल कर रखी है, तो सेल्स रजिस्टर में जाने के लिए डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में जाएँगे, अकाउंट बुक्स में जाएँगे और फिर हम जाएँगे यहाँ से सेल्स रजिस्टर में। सेल्स रजिस्टर में आ गए और इसको सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया, है ना। अभी कहाँ है हम, वाउचर्स में नहीं है, हम सेल्स लेजर में है ना, है ना, जहाँ पर जब जो भी हमने सेल की है वो सारी की सारी सेल हमारी कहाँ दिखती है, सेल्स वाउचर में दिखती है ना। तो यहाँ पर हम सेल्स रजिस्टर में आ गए हैं। आप देखेंगे तो यहाँ पर वाउचर रजिस्टर्ड है और सेल्स रजिस्टर में अभी मैं इस समय हूँ। अब यहाँ पर जो भी मई महीने में मैंने एंट्री की है वो सारी की सारी एंट्री हो रही है। और यहाँ पर जब हम देखेंगे वाउचर नंबर तो मैंने यहाँ पर ऑटोमेटिक सेट कर रखा है, है ना, सीरियल वाइज हम जैसे एंट्री करते हैं तो अपने आप सीरियल यहाँ से आ जाता है एक दो तीन चार पाँच छः, यानी एक से लेकर और मैंने यहाँ पर बारह तक एंट्री कर रखी है सेल्स वाउचर में, ठीक है ना। अब बताते हैं दोस्तों कि आपसे क्या मिस्टेक हो सकती है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर सात नंबर का हमारा इनवॉइस है, सीरियल है, अब ये सीरियल अपने आप चलेगा। इसके बाद जब हम देखते हैं तो आप थोड़ा थोड़ा ध्यान से समझें, एक मई में हमने जो एंट्री की है आठ नंबर, दीपक ट्रेडर्स को जो हमने इनवॉइस दिया है वो है आठ नंबर का, और इसके बाद संजय ट्रेडर्स को जो हमने सेल्स का इनवॉइस दिया उसका नंबर है नौ, ठीक है ना। और ये जो हमने इनवॉइस दिया है वो नंबर ये है। अब इसमें गलती ये हो सकती है आपसे कि मान लीजिए आप बिल बुक में पहले एंट्री करते हैं, बिल बुक से आप इनवॉइस काट के दे देते हैं, उसके बाद आप यहाँ पर एंट्री करने आते हैं। अब उसमें यदि एक कोई बीच का इनवॉइसेस है जिसकी एंट्री करने आप भूल गए तो क्या होगा, आगे के सारे सीरियल बिगड़ जाएँगे, यानी सीरियल बिगड़ जाएँगे। जो नंबर आपने दीपक ट्रेडर्स संजय ट्रेडर्स को दिया वो नंबर नहीं रहेगा, दूसरा नंबर हो जाएगा। तो इस स्थिति में क्या करना है आपको कि सात नंबर का इनवॉइस आप इनवॉइस जो है ना उसकी एंट्री करना भूल गए तो आपको बाद में उसी जगह पर उस सात नंबर को इनवॉइस को डालना होगा, जिससे उससे आगे के जो भी इनवॉइस है उनके सीरियल ना बिगड़े, है ना। तो वो आप एग्जाम्पल से सीखते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए, आप थोड़ा ध्यान रखें कि दीपक ट्रेडर्स को हमने आठ नंबर का इनवॉइस दिया है और संजय ट्रेडर्स को दिया है नौ नंबर का। ये थोड़ा सा ध्यान रखें क्योंकि ये परिवर्तित हो जाएँगे अभी जो मैं आपको बताऊँगा वो, ठीक है। तो दीपक ट्रेडर्स का आठ नंबर का इनवॉइस है और संजय ट्रेडर्स का नौ नंबर का इनवॉइस है, ये सही इनवॉइस है, ठीक है ना। अब क्या हुआ, सात नंबर का जो इनवॉइस है कैश सेल का, ये गलती से हमने क्या किया, एंट्री नहीं कर पाए थे इसकी, है ना, या हमने क्या किया इसको डिलीट कर दिया किसी वजह से, डिलीट कर दिया तो आगे के सारे सीरियल बिगड़ जाएँगे। तो इसको हम क्या कर देते हैं, अल्ट के साथ डी प्रेस करके डिलीट कर देते हैं, या तो डिलीट कर देंगे, आपसे गलती हो गई, या आप इनवॉइस की एंट्री नहीं कर पाए सात नंबर की, उसकी भूल गए। अब देखिए क्या फर्क पड़ा कि दीपक ट्रेडर्स का जो इनवॉइस नंबर था वो आठ की जगह सात हो गया, पहले आठ था, और संजय ट्रेडर्स को जो हमने इनवॉइस दिया था उसका नंबर था नौ, अब ये हो गया आठ, तो आगे के सारे सीरियल बिगड़ गए। क्यों बिगड़ गए? क्योंकि सात नंबर का इनवॉइस हम एंट्री करना भूल गए या हमने गलती से उसको डिलीट कर दिया। अब आपको उसी जगह पर शामिल करना होगा उस सात नंबर के इनवॉइस को, जिससे कि आगे के सीरियल कभी गड़बड़ ना हो, है ना। तो हमने क्या किया वो आपको पहचानना होगा। अब हमने यहाँ पर दीपक ट्रेडर्स से ऊपर था सात नंबर का, तो हम उसी जगह पर दोस्तों हमको इंसर्ट करना होगा उस सात नंबर के इनवॉइस को, और उसको जैसे इंसर्ट करेंगे तो आगे के सीरियल हमारे सारे के सारे सही हो जाएंगे, है ना। तो इस तरह से जब भी आपको इंसर्ट करना है तो आप किस तरह से करेंगे। अब यहाँ पर हमको दीपक ट्रेडर्स का जो ये इनवॉइस है इसके और ये कैश का जो इनवॉइस है इसके बीच में हमको इसको इंसर्ट करना है। तो जब भी आपको बीच में इंसर्ट करना है तो क्या करना है, मैंने आपको बताया था कि जिस जिन दो एंट्रियों के बीच में आपको इंसर्ट करना है तो नीचे वाली एंट्री को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर नीचे वाली एंट्री को मैंने सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद अब हमको क्या करना है, इंसर्ट करना है, तो अल्ट के साथ आई प्रेस करना है, यानी अल्ट प्लस आई प्रेस किया तो ये देखिए सेल्स का हमारा इनवॉइस इस जगह पर खुलकर आ गया और सात नंबर का ये इनवॉइस आ रहा है। अब यहाँ पर मैंने कैश में सेल की थी तो यहाँ पर कैश डाल देते हैं, ठीक है। और जो एंट्री हमने क्या या तो गलती से हम कर नहीं पाए तो उसको, या हमने डिलीट कर दिया था, हम उसी जगह इसको शामिल कर देते हैं जिससे आगे के सारे सीरियल सही बने रहें, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने इसको ले लिया। अब ये स्टॉक आइटम है हमारा, पचास की क्वांटिटी में हमने सेल किया था, तो वो एंट्री हम फिर से कर लेते हैं और इसको हमने इस तरह से एक्सेप्ट करा लिया। अब देखिए क्या हुआ कि सात नंबर का इनवॉइस हमारे सही जगह आ गया। अब देखिए हमारे सीरियल आगे के बिगड़े नहीं। दीपक ट्रेडर्स का आठ नंबर का इनवॉइस था पहले, तो आठ नंबर का ही है, और संजय ट्रेडर्स का नौ था, वो नौ ही है। तो इस तरह से दोस्तों हमको जहाँ पर शामिल करना था, अब इसमें हमको उसी जगह शामिल करना होता, यदि हम ऊपर या नीचे शामिल कर देते तो आगे के जो इनवॉइस के नंबर है वो बिगड़ जाते, सीरियल बिगड़ जाते। जिस तरह से आठ और नौ नंबर का था ये सात और आठ हो गए थे, है ना। तो ये गलत तरीका है। तो हमने क्या किया, Insert Voucher का यूज करके जहाँ हमको जिस जगह पर जिस एंट्री को इंसर्ट करना था, शामिल करना था, वहीं पर हमने उसको शामिल करा दिया। तो इस तरह से हम इसको यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको ये समझ में आ गया कि Add Voucher कैसे यूज करना है और आपको Insert Voucher को किस तरह से यूज करना है। और इसको आप दोस्तों सभी जगह कर सकते हैं ना, मैंने आपको बता दी किसी भी लेजर में जाकर कर सकते हैं, एनी एनी कोई सा भी लेजर हो, किसी भी लेजर में आप जाइए और वहाँ पर Insert Voucher का यूज करना है, Insert Voucher का यूज कर सकते हैं, और Add Voucher का यूज करना है तो Add Voucher का यूज कर सकते हैं। दोनों ही वाउचर किस तरह से, दोनों ही फंक्शन है, उनको आप किस तरह से यूज करेंगे और उनका प्रभाव क्या पड़ेगा, ये मैंने आपको इसमें बता दिया, ठीक है ना। तो दोस्तों आशा है कि आज का टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।